हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। तो इस वीडियो में देखने वाले हैं FSSAI number जो है बिल फॉर्मेट में आप किस तरह प्रिंट कर सकते हैं busy software में। तो चलिए देख लेते हैं। देखने से पहले मैं आपको बता दूं, जो FSSAI number जो है इसकी फुल फॉर्म होती है food safety and standards authority of India. तो चलिए busy में देख लेते हैं किस तरह इसको प्रिंट करना है। सबसे पहले हम busy में आते हैं। आपको सबसे पहले आना है एडमिनिस्ट्रेशन में, उसके बाद आपको आना है कॉन्फ़िगरेशन में, देन आपको आना है फीचर एंड ऑप्शन में। यहाँ जैसे ही आप आओगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इन्वेंट्री का। इन्वेंट्री पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन नज़र आएगा maintain FSSAI number। ठीक है, आपको सिंपल क्या करना है, इस पर टिक करना है। अगर आपका busy 21 से पुराना है, 18 है, 17 है या सो बारह है, 14 है, तो आपके पास ये ऑप्शन नहीं आएगा। और busy 21 में भी जो है 4.1, ये 4.1 से ऊपर जितने भी वर्जन आएंगे उन सब में आया। 4.1 है, 2 है, 3 है, अभी लेटेस्ट हो 4.3 चल रहा है। अगर उससे कम है तो आपका जो है एफ एस एस नंबर नहीं आएगा। आपको busy को क्या करना पड़ेगा, update करना पड़ेगा। update कहाँ से होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। update के लिए सबसे पहले आपको आना है गूगल क्रोम पे आना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है busy win dot com. Busy win dot com पे आप जाओगे, आपको जाना है प्रोडक्ट में। यहाँ से सीधे जो है लेटेस्ट वाला जो डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके सिंपल इसको क्या करना है, इसको आपने रन कर देना है। ये जो है आपका इंस्टॉल हो जाएगा। चलिए मैंने तो डाउनलोड कर रखा है इसको, मैं अभी कैंसिल कर देता हूँ, मुझे ज़रूरत नहीं है इसकी। तो यहाँ आपको टिक करना है और जो भी आपका FSSAI number है वो आपके डाल देना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ क्या करना है, सेव कर देना है, एग्जिट कर देना है। अब मैं एक बिल का आपको प्रिंट आउट दे के दिखाता हूँ। स्टैंडर्ड सेलेक्ट किया हमने और यहाँ हमने प्रीव्यू पे क्लिक कर दिया। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारा ये आ गया FSSAI licence number, ये हमारे बिल पे जो प्रिंट हो गया। अब ये तो रही रही बात आपकी ए फोर बिल फॉर्मेट की। अगर आप आपका डिपार्टमेंटल स्टोर है या ग्रोसरी स्टोर है या कोई शॉप है तो वहाँ क्या होता है, स्लिप तीन इंच छोटी वाली पर्ची जो है थर्मल प्रिंटर पर निकलती है। अगर वो आप यूज़ करते हो तो उसमें किस तरह प्रिंट कर सकते हैं, चलिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको बैक करना है।
उसके लिए आपको आना है एडमिनिस्ट्रेशन में, इनवॉइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग, एडमिनिस्ट्रेशन में कॉन्फ़िगरेशन, इनवॉइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग। यहाँ आपको स्टैंडर्ड में जाना, यहाँ आपको जाना एडवांस में। एडवांस में जाने के बाद आपको जाना सेल्स इनवॉइस में, और उसके बाद आपको जाना स्लिप तीन इंच। स्लिप तीन इंच के नाम से है या कोई और बिल फॉर्मेट आपका, तो वो आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको जाना है हेडर में। इसका एक बार हम प्रीव्यू देख लेते हैं। अब हम देख लेते हैं डालना कहाँ पे है। वैसे मैंने जीएसटी नंबर से ऊपर डाला हुआ है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे डालना है इसको। इस लाइन को पहले मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ इसको मैंने कैसे तरह डाला हुआ है। अभी देखिए यहाँ कोई एफ एस एस नंबर नहीं आ रहा है यहाँ पे। आपको सिंपल क्या करना है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि इसको एफ एस एस नंबर जो डालना कहाँ पे है। जैसे जी एस टी नंबर है, जी एस टी नंबर के नीचे डालना है या ऊपर डालना है आपने, तो हम कह रहे हैं जी एस टी नंबर के जो ऊपर डालना है नंबर भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको क्या करना है, सिंपल बिल्कुल जो जी एस टी नंबर वाली लाइन है आपको देख लेना भाई जी एस टी में कौन सी लाइन है, G S T company G S T number आ रहा है, तो इस पूरी लाइन को आपको जो है कॉपी कर लेना है। कॉपी इसलिए कि ये सब जो दोबारा लिखना ना पड़े आपको। और एक सिंपल आपको एंटर कर देना है और यहीं वो लाइन आपको कॉपी कर देनी है, सॉरी पेस्ट कर देनी है, कॉपी तो हमने पहले ही कर लिया। अब देखिए सेम लाइन ये कॉपी हो चुकी है। अभी क्या दिखा रहा हूँ, दो जगह जीएसटी नंबर दिखा रहा हूँ मैं। देखिए जीएसटी नंबर आ गया, जीएसटी नंबर आ गया। अब हम जो ऊपर वाले को चेंज कर देते हैं, ये ऊपर वाला, तो हम इसकी जगह हम कर देते हैं F S S A I number, हमने इसको कर दिया। उसके बाद एक इसके नीचे एक ऑप्शन और आ रहा है अंडरलाइन, देखिए इसको हम यहाँ से जो है रिमूव कर देंगे, क्योंकि आप भी आप देखेंगे इसके नीचे एक लाइन आ रही होगी। देखिए एफ एस एस आई इसके नीचे एक लाइन आ रही है, हमें लाइन नहीं चाहिए तो हम इसको हटा देंगे। अगर चाहिए तो रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको नहीं चाहिए तो इसको आप हटा सकते हो। मैं हटा देता हूँ यहाँ से। अंडरलाइन ऑन यू एल, मतलब यू एल का, यू एल का मतलब हो गया अंडरलाइन ऑन, हमने सीधे इसको डिलीट कर दिया। और इसके आगे एक ऑफ भी होगा अंडरलाइन, ये रहा यू एल का मतलब अंडरलाइन हो गया। हमने यहाँ से भी इसको जो है रिमूव कर दिया। अब देखिए उसके नीचे जो लाइन आ रही थी ये नहीं आ रही हमारी। अभी क्या करना है, हमने टाइप तो कर दिया लेकिन अभी पिक नहीं करेगा। पिक क्या करेगा, जीएसटी नंबर ही पिक करेगा। तो हमें यहाँ से इस वाली रो को भी हटा देना है, इसको हमने डिलीट कर दिया यहाँ से। और सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑल्ट प्लस एफ फोर कर देना है।
कंपनी पर आपको जाना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना company FSSAI licence number. Enter आपने कर दिया। उसके बाद हम इसको यहाँ से सीधे प्रीव्यू देख लेते हैं एक बार और इसको हम जो है सेव कर देते हैं। अभी आपको ये एक चीज़ ध्यान रखनी है, हमने एक लाइन बढ़ाई है तो पेज सेटिंग में भी जाके आपको ये बारह है, ये पहले ग्यारह था, इसको आपको एक लाइन जो बढ़ा देनी है यहाँ पे सीधे सीधे। और मैं अब जो है एक बार आपको दिखा देता हूँ। देखिए हमारा जो है FSSAI number print हो गया। स्टैंडर्ड फॉर्मेट आप यूज़ करते हो तो उसमें तो डिफ़ॉल्ट आपको सिर्फ FSSAI number ही डालना है इन्वेंट्री में जाके, लेकिन अगर तीन इंच पे निकालना है तो आपको थोड़ी सी बिल्ड डिज़ाइन में जाके चेंज करना पड़ेगा, थोड़ी सी कोडिंग वहाँ करनी पड़ेगी, उसके थ्रू आप फिर कर सकते हो आराम से प्रिंट, कोई इशू नहीं है।